तो दोस्तों दिन ब दिन हमारी गवर्नमेंट जो है शिक्षा को बहुत ज़्यादा टफ करते जा रही है धीरे धीरे, और अब एक टफ आपको एनटीए एग्ज़ाम देखने को मिलेगा नेट का एग्ज़ाम में, ठीक है। नेट जो पीएचडी कर कैंडिडेट assistant professor के लिए अप्लाई करते थे, ठीक है, वो एग्ज़ाम अब और ज़्यादा टफ हो जाएगा। चलिए जानते हैं, दैनिक भास्कर का न्यूज़ है, ठीक है, और देखते हैं इसमें क्या बोला गया है। अब यह सूचना आई है कि अब तीन कैटेगरी में जारी होगा नेट स्कोर, ठीक है। नेट स्कोर कार्ड जो है यानी कि मार्कशीट एक तरह से तीन स्कोर में जारी होगा, तीन कैटेगरी में। तीसरे से सिर्फ पीएचडी में एडमिशन, अभी तक दो कैटेगरी में होता था टेस्ट, ठीक है। चलिए जानते हैं क्या है, और यह खास तौर पे उनके लिए विशेष रूप से होगा जो लोग पीएचडी करना चाहते हैं या फिर पीएचडी कर assistant professor बनना चाहते हैं या फिर नेट का एग्जाम क्वालिफाई करना चाहते हैं, ठीक है, नेट जेआरएफ जो भी है। यूजीसी विश्वविद्यालय समेत उच्च शिक्षण संस्थानों को पीएचडी एंट्रेंस टेस्ट की जगह नेट स्कोर को नामांकन के लिए इस्तेमाल करने का निर्देश, ठीक है। चलिए देखते हैं क्या है डिटेल में बातें। तो यहाँ पे बोला गया है कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति NEP new education policy जो 2020 में आया, इसके अंतर्गत विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यानी कि जो हमारा यूजीसी है, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, ठीक है, द्वारा नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट यानी कि नेट को एग्जाम को लेकर के नई गाइडलाइन जारी की है। अब नेट की परीक्षा का स्कोर तीन अलग अलग कैटेगरी में जारी किया जाएगा। तीसरी कैटेगरी में सिर्फ पीएचडी नामांकन के लिए अलग से शामिल की गई है, जो all India <laughs> all India level पर उच्च शिक्षण संस्थानों में पीएचडी एंट्रेंस टेस्ट की विकल्प में विकल्प के रूप में इस्तेमाल किया जाएगा, ठीक है। तो तीसरा जो रहेगा आपका पीएचडी के लिए विशेष रूप से विकल्प दे दिया गया है ऑप्शन। फिर बोला गया है कि यूजीसी ने उच्च शिक्षण संस्थानों को निर्देश जारी किए हैं पीएचडी एंट्रेंस टेस्ट की जगह नेट स्कोर का पीएचडी नामांकन में इस्तेमाल करें। शैक्षणिक सत्र 2024 से 25 से इसे लागू भी कर दिया जाएगा, यानी कि जो जून में हमारा आएगा नोटिफिकेशन उसमें भी लागू होगा। नेट पहले दो कैटेगरी में होता था, ठीक है, एक है जूनियर रिसर्च फेलोशिप और दूसरा था assistant professor की अर्हता के लिए, ठीक है। यानी कि एक होता है तो जेआरएफ, हमारा एक जेआरएफ होता था और दूसरा होता था assistant professor की एलिजिबिलिटी के लिए। हालांकि पहले भी शिक्षण संस्थान पीएचडी नामांकन में एंट्रेंस टेस्ट से नेट जेआरएफ पास अभ्यर्थी को छूट देते थे और उन्हें सीधे साक्षात्कार में शामिल किया जा रहा था, लेकिन अब यूजीसी ने इसके अलग से विशेष प्रावधान करते हुए एनटीए के द्वारा ली जाने वाली नेट परीक्षा की तीसरी कैटेगरी में शामिल किया है। और तीसरी कैटेगरी में बोला गया है कि इसके तहत नेट स्कोर को पीएचडी नामांकन के लिए एलिजिबिलिटी के रूप में अलग से जोड़ा जाएगा। ठीक है, एक तरह से खुशी भी बोल सकते हैं, एक तरफ से गम भी बोल सकते हैं। ठीक है, फिर बोला गया है कि एंट्रेंस टेस्ट का सत्तर प्रतिशत वेटेज और साक्षात्कार का थर्टी परसेंट वेटेज देने को कहा गया है। एंट्रेंस टेस्ट का रिजल्ट परसेंटाइल में जारी किया जाएगा। ठीक है, इस एंट्रेंस टेस्ट में उसी को आधार मानते हुए वेटेज को कहा गया है। ठीक है, तो एक तरह से अच्छी बात भी है और एक तरह से बुरी बात भी है कि अब मेहनत थोड़ा ज़्यादा करना पड़ेगा, लेकिन पहले ही मेहनत करना पड़ेगा, बाद में दिक्कत नहीं होगी। ठीक है, फिर देख लेते हैं तो दूसरे और तीसरे कैटेगरी का मान्यक एक साल की ही रहेगी। यहाँ पे बोला गया है कि जे आर एफ यानी कि जूनियर रिसर्च फेलोशिप जो क्वालिफाई करते हैं तीनों कोटि में सफल। ठीक है, नेट में तीनों कैटेगरी में अलग अलग स्कोर कार्ड जारी किया जाएगा, तीनों का अलग अलग। ठीक है, यानी कि जे आर एफ का अलग, assistant professor का अलग और पी एच डी का अलग। यदि किसी अभ्यर्थी ने पहले कैटेगरी यानी कि जे आर एफ क्वालिफाई किया है तो वह तीनों कैटेगरी में उत्तीर्ण माना जाएगा। ठीक है, अगर कोई कैंडिडेट सपोज दैट आप ही या मैं ही जे आर एफ क्वालिफाई कर लिए हैं तो तीनों कैटेगरी के लिए हम उम्मीदवार माने जाएंगे। मतलब कि वह स्कॉलरशिप के साथ, assistant professor के साथ पीएचडी के लिए भी वैलिड माना जाएगा। ठीक है, मिलेगा तो तीनों तीनों। ठीक है, अगर कोई दूसरी कैटेगरी उत्तीर्ण करता है वह assistant professor के साथ पीएचडी में नामांकन के लिए वैलिड होगा। ठीक है, और केवल पीएचडी के लिए करते हैं तो केवल पीएचडी होगा। फिर बोला गया है कि अभी वर्ष में दो बार होती थी नेट की परीक्षा। ठीक है, एक जून और एक दिसंबर। अब देखिए क्या बोला गया है कि यूजीसी की गाइडलाइन के अनुसार एनटीए द्वारा नेट की परीक्षा साल में दो बार जून और दिसंबर में आयोजित की जाती थी, लेकिन 2020 के प्रावधान के समीक्षा के लिए एक विशेष समिति का गठन किया गया था, जिसके द्वारा यह निर्णय लिया गया है कि बताते चले कि पहले ऑल इंडिया लेवल पर पीएचडी के लिए अलग अलग एंट्रेंस टेस्ट लेने की बात कही जा रही थी। ठीक है, एक साल में लेना होगा पीएचडी में एडमिशन। पहले तीन साल होता था ना, अब एक साल कर दिया यार। <laughs> बोला गया है कि तीसरी कैटेगरी सिर्फ पीएचडी नामांकन के लिए, अरे भाई यहाँ के आने के बाद हमें यहाँ पढ़ना था। तीसरी कैटेगरी जो था पीएचडी में नामांकन के लिए ऑल इंडिया लेवल पर किसी भी उच्च शिक्षण संस्थान में यह स्कोर कार्ड पीएचडी नामांकन के एंट्रेंस टेस्ट की जगह वैलिड होगा या सिर्फ एक वर्ष के लिए ही वैलिड रहेगा। इस दौरान अगर आप एडमिशन लिए तो ठीक, और नहीं लिए तो फिर से आपको एग्ज़ाम देना पड़ेगा। ठीक है, इस दौरान अभ्यर्थी को हर हाल में पीएचडी नामांकन लेना होगा, अन्यथा उसका वैलिडेशन समाप्त हो जाएगा और आपको फिर से एग्ज़ाम देना पड़ेगा। मतलब कि अब जो है गवर्नमेंट पूरी तरह से यही चाहती है कि आप जो भी करते हैं एक काम में फोकस कीजिए, ये नहीं कि इधर आप पीएचडी भी कर रहे हैं, ठीक है, मतलब नेट का भी एग्ज़ाम तैयारी कर रहे हैं, इधर आप अपना कंपटीशन एग्ज़ाम में भी लगे हुए हैं, यूपीएससी का एग्ज़ाम में लगे हैं, या चाहे आपका अपना स्टेट पीसीएस का एग्ज़ाम में लगे हैं, या फिर कोई अदर एग्ज़ाम में लगे हैं, ठीक है। ऐसा अब आपको गवर्नमेंट करने नहीं देगी। ऐसा रूल लाया गया है कि आप फोकस कर रहे हैं तो एक ही एग्ज़ाम पे फोकस कीजिए और नहीं करना है तो भाई छोड़ दीजिए, दैट्स ऑल, ठीक है। उसी तरह से अब देखिए फोर ईयर अंडर ग्रेजुएट जो प्रोग्राम आया, four year under graduate programme UGP, ठीक है, इसमें ग्रेजुएशन चार साल का कर दिया है और इतना टफ किया है, इतना टफ किया है, इतना टफ किया है कि एक सौ पहले अगर बच्चे पास करते थे, अब मुश्किल से बीस भी बच्चे पास कर पाएंगे या नहीं, यह भी ठीक है संभावना व्यक्त किया जाएगा कि कर पाएंगे के जान, ठीक है। तो पूरी तरह से ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन हो चाहे पीएचडी हो, अब इतना इजी नहीं रह गया जितना पहले हुआ करता था, ठीक है। गवर्नमेंट बना लिया है कि ना आदमी इतना इजी रखेंगे तब ना पढ़ेगा आगे आगे। <laughs> अब आगे आगे कहाँ पढ़ पाइएगा। चलिए जो भी था मैंने आपको बता दिया। तो अब आपका नया रूल, नया ज़माना बदल रहा है, सब कुछ बदल रहा है, आपको भी बदलना पड़ेगा, नहीं तो आप अपना कोई अच्छा सा सेफ जगह को चुनिए, ठीक है। हर फील्ड में मत उतरिए, एक ही फील्ड को चुनिए और आगे बढ़िए। अब मैं भी सोच रहा था कि इस बार से एग्ज़ाम दूंगा, लेकिन अब मुझे भी सोचना पड़ेगा कि यार एक ही फील्ड में भी चुनूंगा, ठीक है। तो दोस्तों इसी तरह से अगर आपको वीडियो के अपडेट्स चाहिए, मतलब जो भी एग्ज़ाम होता है, ठीक है, या फिर गवर्नमेंट जॉब्स के अपडेट चाहिए, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। बाकी मेरा सजेशन यह है कि अगर आप 25 प्लस हो चुके हैं या फिर 24, 25 प्लस हो चुके हैं, डेफिनेटली आप अपना कोई काम खोज लीजिए। फर्स्ट ऑफ ऑल प्राइवेट हो या गवर्नमेंट हो, जो भी काम मिलता है, ठीक है, खोज लीजिए, उसके बाद कोई फील्ड में उतरिए। पढ़ाई लिखाई अच्छी बात है, लेकिन पहले काम भाई, ठीक है, अगर आप 25 प्लस के हो गए हैं, क्योंकि आपने अपने जीवन का एक चौथाई भाग ख़त्म कर चुका है। थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बहुत सारा मैंने फालतू की भी बातें की हैं, लगेगा बुरा, बहुत सारा अच्छी भी बातें लगेंगी आपको, वो आप पे डिपेंड करता है। बाय।